दोस्तों, आज की जो कहानी है वो हमारी शॉर्ट स्टोरीज सीरीज़ की कहानी है। पिछले कई महीनों से सिर्फ जासूसी कहानियाँ पढ़ते पढ़ते मैं बुरी तरह से बोर हो गई थी और सुनते सुनते आप भी ज़रूर बोर हो गए होंगे। वैसे भी ज़िंदगी बदलाव का नाम है। अगर बदलाव ना हो और समय समय पर लगातार बदलाव होता ना रहे तो सब कुछ बहुत ही बोरिंग सा हो जाता है। इसीलिए आज एक बहुत ही अलग जॉनर की कहानी आपके सामने पेश है, जिसे लिखा है मशहूर लेखक धर्मवीर भारती ने। धर्मवीर भारती जी के नाम से तो आप लोग परिचित होंगे ही। उनका लिखा उपन्यास गुनाहों का देवता एक ऑल टाइम फेवरेट है और ये वही धर्मवीर भारती जी हैं जो अपने टाइम की मशहूर मैगज़ीन धर्मयुग के एडिटर थे। उन्हीं की ये एक शॉर्ट स्टोरी है जिसका नाम है हिंदू या मुसलमान। कहानी है तो छोटी सी, लेकिन इसमें जो संदेश है वो बहुत ही बड़ा है। कहानी की हर लाइन एक पल के लिए रुक कर कुछ सोचने पर सुनने वाले को मजबूर कर देती है। हमारे चैनल पर धर्मवीर भारती जी की ये पहली कहानी है और उम्मीद करती हूँ कि ये आपको ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए बिना देरी किए शुरू करते हैं आज की कहानी, हिंदू या मुसलमान। सरकारी अस्पताल के बरामदे में 30 लाशें एक कतार में रखी हुई थीं। लाशें शायद नहीं, उन्हें लाशें कहना गलत होगा, लेकिन उन्हें जिंदा भी तो नहीं कहा जा सकता था। वो सूखी हड्डियों के मुर्दार ढांचे थे जिन पर जर्द झुर्रीदार चमड़ा मड़ा हुआ था। बस कलकत्ते की अलग अलग सड़कों से मुर्दे उठाकर लाए गए थे इलाज के लिए। इन्हें बीमारी हो गई थी, भूख की बीमारी, और इसीलिए वो चलते चलते सड़क पर गिर पड़ते थे और धीरे धीरे दम तोड़ देते थे। हिंदुस्तान जैसी खराब आबोहवा के देश में जहां आए दिन एक ना एक बीमारी चल पड़ती है, ये भी एक नई बीमारी चल निकली थी। झुंड के झुंड लोग गांवों से चल पड़ते और फिर चलते चलते बिना दाईं और बाईं पटरी का ख्याल किए गिर पड़ते और फिर उठने का नाम ही नहीं लेते। शासकों ने समझा ये सत्याग्रह का कोई नया तरीका है, मरने दो। मेडिकल विभाग ने समझा ये मलेरिया की कोई नई किस्म है जो बंगाल के लिए साधारण सी बात है। लेकिन बीमारी बढ़ती गई, बढ़ती गई। जब सड़कों पर जगह जगह पड़ी लाशों की वजह से मारवाड़ियों की मोटरों, दफ्तर की बसों और फौज की लॉरियों के आने जाने में रुकावट होने लगी तो हमारी मेहरबान सरकार को फिक्र हुई और इसीलिए ये 30 भुखमरे आज यहाँ सरकारी अस्पताल में जांच के लिए लाए गए और सावधानी से बरामदों में नरम और सीले हुए पक्के फर्शों पर लिटा दिए गए।
डॉक्टर परेशान थे, नर्सें भी परेशान थीं। ये भी क्या बीमारी है भला, और एकदम से 30 नए मरीज। पूरे बरामदे में शांति छाई थी, एक सुनसान कब्रगाह की तरह डरावनी खामोशी। मुर्दे खामोश थे। एकाएक खटखट की आवाज़ हुई और एक नर्स बरामदे की सीढ़ियों पर चढ़ती हुई दिख पड़ी। चढ़ने में उसका मोज़ा नीचे खिसक गया और वो रुक कर उसे ठीक करने लगी। उसके जूतों की खटखट शायद किसी भुखमरे के बेहया दिल से जा टकराई। उसने करवट बदली। नर्स आगे बढ़ी और जब उसके पास से गुजरने लगी तो उसने अपनी बेबस निगाहें उठाकर नर्स की ओर देखा और बहुत प्रयत्न करके बोला, पानी। नर्स पल भर को ठिठकी। हाँ, कहाँ तक कोई काम करे, सुबह से पोशाक भी तो संभालने का टाइम नहीं मिला। और वो आगे बढ़ गई। मरीज की प्यासी पसलियों से फिर एक दर्दनाक कराह निकली। पानी। मरने दो, नर्स ने कहा और बगल के कमरे में एक शीशे के सामने खड़े होकर अपने गले में बंधे रुमाल की गांठ खोलने लगी। घुटती हुई आवाज़ फिर से बोली, पानी। वो अभागा मरीज भी अपनी जिंदगी और मौत की गांठ खोलने में व्यस्त था। नर्स परेशान थी, गांठ खुल ही नहीं रही थी। वो आदमी हार कर चुप हो गया। नर्स ने अपनी पोशाक ठीक की और चली गई। मरीज की कराह बंद नहीं हुई। बगल की लाश में कुछ हरकत हुई और कंबल उठाकर एक बुढ़िया ने सिर बाहर निकाला। उसके बाद वो उठी और कंकालों की तरह लड़खड़ाते हुए एक टीन के डिब्बे में पानी लाई और उसे मरीज के मुंह से लगा दिया। वो दम तोड़ रहा था। पहला घूंट गले से उतरा, लेकिन दूसरा घूंट हिचकी के कारण नीचे गिर गया। बुढ़िया ने पल भर मायूसी से मरीज की तरफ देखा और उसके बाद चुपचाप कंबल के नीचे लुढ़क गई। इतने में नर्स डॉक्टर को साथ लेकर लौटी और प्यासे मरीज की तरफ इशारा किया। डॉक्टर ने स्टेथोस्कोप लगाकर देखा। उस कमबख्त की प्यास हमेशा के लिए बुझ गई थी। डॉक्टर ने स्टेथोस्कोप हटाया और अजीब आवाज़ में कहा, खत्म। फिर जेब से नोटबुक निकाली, घड़ी देखकर टाइम दर्ज किया और नर्स से पूछा, ये भुखमरा कहाँ से लाया गया था? सप्लाई ऑफिस के सामने से, नर्स ने जवाब दिया। हिंदू था या मुसलमान? मालूम नहीं। मालूम नहीं? अच्छा, इसके बगल वाले मरीज से पूछो। नर्स ने बगल वाले मरीज को उठाया, वो नहीं उठा। डॉक्टर ने जूते से कंबल उलट दिया और डांट कर कहा, उठो। बुढ़िया कांप कर उठ बैठी। ये आदमी कौन था? डॉक्टर ने पूछा। हुजूर, ये आदमी भूखा था। भूखा था? ये कौन पूछ रहा है? ठीक से जवाब दो, डॉक्टर ने डांटा। नर्स ने आहिस्ते से समझाया, देखो, ये सरकारी काम है। सरकार ये नहीं पूछती कि ये आदमी भूखा था या प्यासा। सरकार ये पूछती है कि ये आदमी हिंदू था या मुसलमान। बोलो जल्दी, हमें अस्पताल के रजिस्टर में दर्ज करना है। मालूम नहीं हुजूर, बुढ़िया बोली। आह, जाने दो। अच्छा, उधर वाले मरीज से पूछो। उधर वाला मरीज बोला ही नहीं। नर्स ने डांट कर पूछा, तब भी उसने जवाब नहीं दिया, क्योंकि वो मर चुका था और मुर्दों को मजहब की पहचान नहीं होती, क्योंकि वो ईश्वर के समीप पहुंच जाते हैं। डॉक्टर एक और नया मुर्दा देखकर चिंता में पड़ा। उसने स्टेथोस्कोप लेकर जांच करनी शुरू की। करीब 21 भुखमरे मर चुके थे। डॉक्टर ने अपने एक हेल्पर को बुलाया और कहा, देखो, इन बचे हुए भुखमरों को एक एक तेज इंजेक्शन देकर निकाल दो, वरना ये भी मर जाएंगे। सहयोगी ने उत्तर दिया, अगर यहाँ नहीं तो बाहर मर जाएंगे। अरे, बाहर मरने की परवाह नहीं, यहाँ मरेंगे तो सरकार की बदनामी होगी। और देखो, अखबार को रिपोर्ट दे दो कि कुल 7 की मौत हुई है, बाकी यहाँ लाने से पहले ही मर चुके थे, समझे? और थोड़ी देर बाद बाकी भुखमरे भी निकाल दिए गए। बुढ़िया बहुत ही कमज़ोर थी। वो 5 कदम चली और फिर बैठ गई। पेट में जब भूख आंतों को मरोड़ने लगी तब वो फिर से उठी और किसी तरह घिसटती हुई आगे बढ़ी। बगल में एक साबुन की कंपनी थी जिसके दरवाजे पर एक मोटा पंजाबी दरबान बैठा था। बुढ़िया उसके सामने गई और हाथ फैला दिए, लेकिन कुछ बोल नहीं पाई। गले में आत्मसम्मान आकर रुंध गया। पंजाबी ने देखा और एक क्रूर हंसी हंसकर बोला, चल चल आगे बढ़, अगर तू जवान होती तो इज्जत बेचने पर शायद 8-10 पैसे मिल भी जाते। अब किस बूते पर भीख मांगने आई है, चल हट। बुढ़िया की झुर्रीदार पलकों में दो बेहया आंसू झलक गए। वो चलने को मुड़ी कि पंजाबी बोला, तुझे खैरात चाहिए ना? यहाँ खैरात की कमी नहीं है। हिंदुस्तानी तो अपने बाप के मरने पर भी खैरात करते हैं, फिर जिंदा लाशों के लिए क्यों ना खैरात करेंगे। उधर चली जा, वहां सेठों ने ढाबा खोल रखा है। बुढ़िया उधर की ओर चली। भोजनालय के द्वार पर बेहद भीड़ थी। हड्डियों के अनगिनत कंकाल प्रेतों की भांति सूखे हाथ फैलाकर बैठे थे। उबले हुए ज्वार की महक हवा में फैल रही थी। बुढ़िया ने एक गहरी सांस ली, जैसे सांसों के सहारे ही पेट भरने की कोशिश कर रही हो। कार्यकर्ताओं ने ज्वार की खिचड़ी से भरी हुई एक देग लाकर सामने रखी और करछुल से निकालकर ज्वार बांटने लगे। एक हंगामा सा मच गया। बुढ़िया उठी और कुत्ते को भगाकर देग खिसकाने का व्यर्थ प्रयास करने लगी। इतने में एक कार्यकर्ता चीखा, देखो देखो, उसने देग छू ली।
देग छू ली? हाय हाय, हिंदू है या मुसलमान? मुझे तो मुसलमान मालूम देती है। निकालो बाहर अभी, कमबख्त कहीं की। बुढ़िया लांछना से पीड़ित होकर उठ गई। उसका क्या कसूर था? क्या मुसलमान कुत्तों से भी बदतर होते हैं? वो उठी और सिर झुकाकर चल दी। सामने ही एक दूसरा ढाबा था। उसकी हिम्मत ना हुई वहां जाने की, लेकिन उस पर चांद तारे का हरा झंडा लगा हुआ था। ये देखकर उसे कुछ सांत्वना हुई और वो वहां चली गई। सामने एक वॉलंटियर था, उसने रोक दिया। ए, यहां सिर्फ मुसलमानों को खाना मिलता है। मैं भी मुस्लिम हूं भाई, बुढ़िया ने जवाब दिया। दूसरा वॉलंटियर बोला, अरे झूठ बोलती है, सामने के ढाबे से खाकर आई है, काफिर है काफिर, साफ साफ दिखता है, शक्ल से देख नहीं रहे। पहला वॉलंटियर चिल्लाया, भाग भाग यहां से, यहां काफिरों की गुजर नहीं है, चल हट। बुढ़िया का चेहरा तमतमा गया, चिल्लाकर बोली, खुदा के बंदों, अल्लाह ने अनाज के दानों पर मजहब की छाप लगाकर नहीं भेजा है। तुम्हारी ओछी बात सुनकर मुझे अपने मुसलमान होने में शर्म आती है। अरे पागल है पागल, एक वॉलंटियर बोला। दूसरा बोला, भूख से इसका दिमाग खराब हो गया है। हाँ तो हम क्या करें, अल्लाह काफिरों को ऐसी ही सजा देता है। बुढ़िया कहती ही गई, तुम काफिरों को खाना नहीं देते, मत दो, मत दो कमबख्तों। वो धरती अभी कहीं नहीं गई जिसने हम सबको बिना मजहब के ख्याल के पैदा किया है। तुम्हारा अनाज लेने के बजाय उसी धरती पर मर जाना मैं ज्यादा पसंद करूंगी। खुदा तुम्हारा भला करे। और वो हाँफती हुई एक ओर चली गई। दूसरे दिन कलकत्ते के एक प्रमुख दैनिक में खबर छपी थी, बंगाल के इस अकाल में समस्त भारत प्रांत और धर्म का भेदभाव भुलाकर सहायता कर रहा है। मारवाड़ियों और मुसलमानों दोनों ने सार्वजनिक भोजनालय खोले हैं। इस संबंध में हम सरकारी अस्पतालों की मूल्यवान सहायता भी नहीं भुला सकते। हम इन सब के हृदय से कृतज्ञ हैं। और इसके नीचे एक छोटी सी नगण्य और महत्वहीन खबर छपी थी, यद्यपि सरकारी अस्पतालों के कार्य से भुखमरों की संख्या में भारी कमी है, फिर भी अभी मौतें बराबर हो रही हैं। मुस्लिम ढाबे के नज़दीक एक बुढ़िया की लाश पाई गई है, जो ठीक वक्त से अस्पताल ना पहुंच पाने के कारण मर गई। ये नहीं समझ में आता कि लाश जलाई जाए या दफनाई जाए, क्योंकि ये पहचान नहीं हो पाई है कि बुढ़िया हिंदू थी या मुसलमान। दोस्तों, ये कहानी आपको कैसी लगी, इसके बारे में अपनी राय शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। जल्दी ही एक और कहानी के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अलविदा।